टास्क पेशेंट डिटेल्स मैनेज करना। इस टास्क में आप कई तरह के पेशेंट मैनेजमेंट कार्य सीखेंगे। पेशेंट मैनेजमेंट व्यक्तिगत तौर पे किए जाते हैं। डिस्ट्रिक्ट लॉगिन द्वारा 99 डॉट्स में लॉगिन कीजिए। मेन मेनू से कैलेंडर ऑप्शन सेलेक्ट कीजिए। यहाँ आपको सभी पेशेंट्स के वर्तमान महीने के एडहेरेंस दिखाई देंगे। पिछले महीने के एडहेरेंस देखने के लिए ड्रॉप डाउन लिस्ट से महीना सेलेक्ट कीजिए। पेशेंट ने अगर टोल फ्री नंबर पर कॉल किया तो कैलेंडर में हरा रंग का बॉक्स दिखाई देगा और किसी दिन कॉल नहीं किया तो उस दिन के लिए लाल रंग का बॉक्स दिखाई देगा। इससे पेशेंट रोज दवाई ले रहा है कि नहीं, हम पता कर सकते हैं। पेशेंट डिटेल्स मैनेज करने के लिए पेशेंट के नाम पर क्लिक कीजिए। आप इस पेशेंट के चिकित्सा के शुरुआत से अभी तक का एडहेरेंस कैलेंडर देख सकते हैं। यहाँ से आप नोट्स और टैग्स ऐड कर सकते हैं, जैसे कि अगर पेशेंट ने स्टाफ को कहा है कि कल टोल फ्री नंबर काम नहीं कर रहा था, इसलिए वो कॉल नहीं कर पाए, तो staff toll free number not working tag add कर सकते हैं। Add remove tag button click कीजिए। जिस डेट में पेशेंट कॉल नहीं कर पाया, उस डेट को सेलेक्ट कीजिए। Confirm altering tags button click कीजिए। चूज़ टैग्स फ़ील्ड से सही टैग सेलेक्ट कीजिए। इस उदाहरण में toll free lines not working tag select कीजिए। आप एडिशनल नोट्स भी एंटर कर सकते हैं। Add these tags button click कीजिए। आगे हम मैनुअल डोज मार्क करना सीखेंगे। यह विकल्प ज़्यादा उपयोग न करें। अत्यावश्यक कारणों में ही मैनुअल डोज मार्क करें, लेकिन पहले पेशेंट से निश्चित कर ले कि उन्होंने दवा ली है। मैनुअल डोज मार्क करने के लिए मार्क और remove manual doses button click कीजिए। तारीख सेलेक्ट कीजिए। Confirm altering manual doses button click कीजिए। एडिशनल नोट्स में मैनुअल डोज मार्क करने का वजह लिखिए। Mark as manual button click कीजिए। अगर आपने गलती से कोई मैनुअल डोज मार्क कर दिया है तो remove manual doses for selected days button click करके उसे निकाल सकते हैं। आगे हम डिटेल्स विकल्प के बारे में सीखेंगे। इस विकल्प से आप पेशेंट का फ़ोन, पता इत्यादि बदल सकते हैं। पेशेंट के जानकारी बदलने के लिए डिटेल्स टैब क्लिक कीजिए, एडिट डिटेल्स बटन क्लिक कीजिए। मौजूदा जानकारी बदलना चाहें तो बदल के सबमिट चेंजेस बटन क्लिक कीजिए।
आगे हम ट्रीटमेंट सेंटर विकल्प के बारे में सीखेंगे। अगर पेशेंट्स अपना जिला या एआरटी सेंटर बदलते हैं तो आप यह विकल्प से वह जानकारी बदल सकते हैं। ट्रीटमेंट सेंटर बदलने के लिए एडिट डिटेल्स बटन क्लिक कीजिए। नया सेंटर सेलेक्ट कीजिए। सबमिट बटन क्लिक कीजिए। आगे आप टैग्स एंड नोट्स के बारे में सीखेंगे। यह विकल्प से नोट्स और टैग्स ऐड कर सकते हैं। यह एडहेरेंस टैब से नोट्स ऐड करने जैसा ही है जो आपने पहले सीखा था। अब हम मेडिकल डिटेल्स विकल्प के बारे में सीखेंगे। इससे आप पेशेंट के चिकित्सा के मौजूदा विवरण, बदल या नया विवरण ऐड कर सकते हैं। एडिट डिटेल्स बटन क्लिक कीजिए और विवरण बदल, बदलने के बाद सबमिट बटन क्लिक कीजिए। अंत में क्लोज केस विकल्प के बारे में सीखेंगे। आप चिकित्सा के परिणाम के अनुसार केस बंद कर सकते हैं, जैसे कि पेशेंट ठीक हो जाते हैं, पेशेंट की मृत्यु हो जाती है, पेशेंट डिफ़ॉल्ट करते हैं या पेशेंट एमडीआर ट्रीटमेंट में ट्रांसफर्ड आउट हो जाते हैं। केस बंद करने के लिए क्लोज केस बटन क्लिक कीजिए। ट्रीटमेंट आउटकम फील्ड में केस बंद करने का वजह सेलेक्ट कीजिए। एडिशनल नोट्स लिखें और सबमिट बटन क्लिक कीजिए।